बिना धूप के झटपट से हरा मिर्च का अचार बनाएं, टेस्टी और स्वादिष्ट और सालों खाएं। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी हरा मिर्च का अचार बनाने का इजी तरीका। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिए वीडियो के अंत तक। अचार बनाने के लिए मैं यहाँ 200 ग्राम फ्रेश हरा मिर्च ली हूँ। इसे अच्छे से वॉश कर ली हूँ और इसका पानी भी सुखा ली हूँ। पानी इसमें रहना नहीं चाहिए, पानी को अच्छे से सुखा लेना है। मिर्चा को मैं छोटे पीस में कट कर ली हूँ, आप चाहे तो खड़ा रख सकते हैं, पर मैं एक मिर्चा में 3 भाग कट की हूँ। तो इसे बनाने के लिए मैं एक पतीली ली हूँ, उसमें कटे हुए मिर्ची को ऐड कर दूँगी और उसमें ऐड करूँगी 2 बड़ा चम्मच lemon juice और 2 टीस्पून नमक ऐड करूँगी। अच्छे से मिक्स करूँगी सभी को। ऐड करने के बाद मिक्स हो गया है तो मैं इसे गैस के लो फ्लेम पे रखूँगी। उसके बाद ऐड करूँगी लेमन जूस जो मैं निकाली थी उसका खिलचू भी मैं इसमें बारीक कट करके ऐड कर दे रही हूँ और मिक्स करके इसे 2 मिनट के लिए मैं कवर करूँगी। 2 मिनट हो गया है तो चेक कर ले रही हूँ। तो आप देख सकते हैं मिर्चा का कच्चापन चला गया है और ये जो थोड़ा बहुत पानी रिड्यूस किया है लेमन जूस का या और मिर्चा का, तो मैं इसे 1 मिनट चलाते हुए पानी को सुखा ले रही हूँ। अचार के मसाला को रोस्ट करने के लिए गैस पे तवा रखी हूँ और यहाँ मैं 2 चम्मच सरसों ले रही हूँ, 1 टीस्पून सौंफ, हाफ टी स्पून मंगरेला, हाफ टी स्पून अजवाइन और 2 टीस्पून जीरा ली हूँ। इसे चलाते हुए 1 मिनट तक रोस्ट करूँगी मसाले को। ज़्यादा देर तक नहीं करना है, नहीं तो जल जाएगा। गैस के फ्लेम को लो रख रही हूँ। तो इसमें से खुशबू आने लगी है तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ और कुछ लहसुन का कली ली हूँ, उसे भी रोस्ट कर ले रही हूँ। लहसुन भी रोस्ट हो गया है तो मैं इसे निकाल ले रही हूँ। मैं यहाँ एक पतीली ली हूँ, इसमें ऐड कर रही हूँ 150 ग्राम सरसों का तेल।
गैस के फ्लेम को लो रखी हूँ। अब इसमें ऐड करूँगी मिर्चा को। आप देख सकते हैं मिर्चा में थोड़ा भी पानी नहीं है, मैं पूरा पानी को सुखा ली थी। आप इसका कलर भी देख सकते हैं। तो आप भी इसी तरह बनाइएगा, इससे मिर्चा ख़राब नहीं होता है। पानी रहेगा तो ख़राब हो जाएगा। तो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। अब मैं इसमें 1 चम्मच लहसुन का पेस्ट ऐड करूँगी जिसे मैं रोस्ट की थी। 1 टीस्पून हल्दी, हाफ टी स्पून रेड चिल्ली मिर्च, आप इसे स्किप कर सकते हैं अगर आपका हरा मिर्च तीखा है तो। धनिया पाउडर 2 टीस्पून, हाफ टी स्पून मेथी पाउडर। अब सभी को मिक्स कर दे रही हूँ। फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन की घंटी को प्रेस कर दीजिए ताकि जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। लो फ्लेम पे इसे 2 मिनट तक चलाते रहना है। 2 मिनट हो गया है तो मैं गैस के फ्लेम को ऑफ कर दे रही हूँ। आप इसका कलर देख सकते हैं। इसमें ऐड करूँगी रोस्ट किया हुआ मसाला, इसे मैं कूट ली हूँ। और इसमें ऐड करूँगी 1 टीस्पून नमक। aachar में नमक को ज़्यादा रखा जाता है, इससे aachar भी ख़राब नहीं होता है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैश किया हुआ आम का aachar. ऐड करने के बाद मैं सभी को मिक्स कर दे रही हूँ। ये मिक्स हो गया है तो मैं इसे एक बाउल में निकाल ले रही हूँ। फ्रेंड्स, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिए और aachar कैसा बना है कमेंट करके बताइए। इसे 6 महीना तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है और कम समय में झटपट से चटपटा aachar बन जाती है। आप देख सकते हैं कितना परफेक्ट बना है। तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।